Intercultural studies and area studies. Intercultural studies ये होती हैं कि जिसमें हम कल्चरल डिफरेंसेस की सिग्निफिकेंस को स्टडी करते हैं। आज की सोसाइटी में जो सोशल रिलेशंस हैं सोसाइटी के आपस में, उसके लिए ये एक इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है। इंटरडिसिप्लिनरी से मुराद ये है कि इसमें सोशल साइंटिस्ट भी होंगे, इसमें हिस्टोरियन भी होंगे, बायोलॉजिस्ट भी होंगे, इसमें पॉलिटिकल साइंस के लोग भी होंगे, कल्चरल स्टडीज़ के लोग भी होंगे। तो ये किसी एक साइंटिफिक डिसिप्लिन तक महदूद नहीं है। सोशियोलॉजी के एक्सपर्ट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि कल्चर सबसे ज़्यादा सोशियोलॉजी में स्टडी किया जाता है, डिफ़ाइन किया जाता है। तो इंटरडिसिप्लिनरी यानी ये तमाम जो डिसिप्लिन है, तमाम जो एरियाज ऑफ एक्सपर्टीज़ है, ये मिल के इसको इसमें स्टडी कर, मिल के या अलग अलग, मतलब ये है कि इसको बायोलॉजिस्ट भी स्टडी कर रहे हैं, कोई सिर्फ साइकोलॉजिस्ट ही नहीं कर रहे, बायोलॉजिस्ट भी कर रहे हैं, सोशियोलॉजिस्ट भी कर रहे हैं, पॉलिटिकल साइंटिस्ट भी कर रहे हैं, इकोनॉमिस्ट भी कर रहे हैं। इस तरह से ये मुख्तलिफ डिसिप्लिन्स में जो स्टडीज़ की जाती हैं किसी एक ही चीज़ पे, उसको हम इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़ कहते हैं। और Intercultural Studies जो है वो किसी साइकोलॉजी तक महदूद नहीं है। अब इसमें बहुत से व्यू पॉइंट्स हैं, थेरेटिकल व्यू पॉइंट्स भी और मेथडोलॉजी के एतबार से व्यू पॉइंट्स भी। अब ये जो रिसर्चर्स हैं इनके व्यू पॉइंट में एक कुछ चीज़ें हैं। ये क्या क्या देखते हैं? एथनिक, नस्ली, रिलीजियस यानी मजहबी, लिंग्विस्टिक यानी ज़बान या लिसानी जो हेट्रोजेनिटी है यानी तनव्वो है, जो जो बहुत सी वैरायटी है, लोग जिस तरह एक दूसरे से अलग होते हैं वो हेट्रोजेनिटी होती है, और जिस तरह लोग एक जैसे होते हैं वो होमोजेनिटी होती है। माइग्रेशन के प्रोसेसेस को स्टडी करते हैं, माइनॉरिटी और मेजॉरिटी के रिलेशंस को स्टडी करते हैं, और किसी भी कल्चर में कौन लोग माइनॉरिटी में हैं और कौन मेजॉरिटी में। आप किसी मुल्क के किसी शहर में लैंड करेंगे ना तो आपको कुछ लोग ज़्यादा और कुछ कम नज़र आएंगे और कुछ बिल्कुल ही कम, तो आपके ज़हन में एक ये बन जाएगा कि यहाँ तो मेजॉरिटी फ़लाँ की है। मसलन मलेशिया में जो आप चीज़ नोटिस करते हैं कि वहाँ चाइनीज़ हैं, वहाँ तमिल हैं और वहाँ मले हैं, और जो तमिल है उनका ओरिजिन इंडिया से है, मले जो हैं वो वहाँ के लोकल हैं जजीरों के, और जो चाइनीज़ है वो वहाँ पे बहुत पहले के आबाद हुए हुए हैं। तो वो फ़ौरन आपको बताएंगे कि जी ये 49% है।
तो ये ट्वेंटी परसेंट हैं, तो ये थर्टी परसेंट हैं। ये Intercultural Studies में इन चीज़ों को स्टडी किया जाता है। और ये ये भी स्टडी करते हैं कि सोशल आइडेंटिटीज़ चेंज कैसे होती हैं। सोशल आइडेंटिटीज़ से मुराद क्या है? सोशल आइडेंटिटी से मुराद ये है कि लोग अपने आप को एक सोसाइटी के अंदर किस तरह देखते हैं। Member of a class, member of a group, a club, a Muslim, student of a certain organization. तो ये हमारी सोशल आइडेंटिटी होती है। अब ये जो सारे रिसर्चर्स हैं इनकी अप्रोच में एक चीज़ कॉमन है कि ये जो ह्यूमन डाइवर्सिटी है, जो तनव्वो इंसानों में जो इतनी वैरायटी है, उसकी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं और उससे क्या क्या चीज़ें मुख्तलिफ अंदाज में हो रही होती हैं। अब कल्चरल डिफरेंसेस जो हैं वो एक ह्यूमन रिसोर्स भी है। असल में आपने अगर आईटी के लोग लेने हैं तो आप इंडिया पाकिस्तान से ले लेते हैं। उसकी वजह यह है कि वहाँ पे आईटी के लोग बहुत ज़्यादा क्वालिफाई कर रहे हैं, बहुत स्मार्ट हैं, बहुत मेहनती हैं और कम तनख्वाह पे जितना डॉलर्स आपको वहाँ देने पड़ेंगे उससे कम पे आपको वो आ, आप उन्हें हायर कर सकते हैं। तो ये जो कल्चरल डिफरेंस आपको नज़र आया आईटी एजुकेशन में या इंजीनियरिंग में या मेडिकल एजुकेशन में, वो काम किसके आया? जहाँ पे उन्होंने लोगों को हायर करना था। तो ये एक ह्यूमन रिसोर्स बन गया। तो ये जो पर्सपेक्टिव्स हैं इनकी डिमांड बढ़ती जा रही है स्कूल में, एजुकेशन में, सोशल वर्क में, हेल्थ केयर में, आ, पुलिस और ज्यूडिशरी में, बिजनेस में, टूरिज्म में, डिप्लोमेसी यानी कंट्रीज़ के जो रिलेशन होते हैं उनमें, और सोशल मीडिया में। ये एक इंटरकल्चरल नॉलेज की जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही है। यूरोपियन और अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो Intercultural Studies में मास्टर्स ऑफ़र करती हैं, जिसमें इंटरनेशनल बिजनेस रिलेशंस भी होते हैं, इंटरकल्चरल कम्युनिकेशन है और इस तरह के और टॉपिक्स हैं। कल्चरल डाइवर्सिटी ऑर्गेनाइजेशंस में कैसे होती है और मल्टी कल्चरल और प्री कॉलोनियल लिटरेचर क्या है, जोग्राफी क्या है, सेक्सुअल एंड जेंडर आइडेंटिटीज़ की, सोशियोलॉजी क्या है कल्चर की, एथनिक रिलेशंस क्या है। दो यूनिवर्सिटीज़ की मैंने मिसाल दी हुई है, एक स्वीडन की है और एक यूएसए की है। साइंटिफिक स्टडी जब किसी रीजन की हम करते हैं और एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं उस रीजन का रोल और प्लेस क्या है इंटरनेशनल सोसाइटी में, तो उसे एरिया स्टडी कहते हैं। मसलन अफ्रीकन स्टडीज़।
Kashmir studies, Middle East studies, किसी ज़माने में मिडल ईस्ट स्टडीज़ बहुत हुई। ये भी इंटरडिसिप्लिनरी भी है, मल्टी डिसिप्लिनरी भी है। इसमें लैंग्वेज के एक्सपर्ट, पॉलिटिक्स के, सोशल साइंटिस्ट। पहले जो लोग ईस्टर्न कल्चर को स्टडी करते थे उन्हें ओरिएंटलिस्ट कहा जाता था, यानी वो ओरिएंट को और ईस्ट को स्टडी करते थे। अब ये जो Area Studies बनी है इसके पीछे बहुत क्रिटिसिज्म है। एडवर्ड सईद ने कहा है कि, और भी बहुत से लोग ये नोट कर रहे हैं वेस्ट के अपने अंदर, इसका एक एजेंडा है। Area Studies के डिपार्टमेंट जो हैं वो अमेरिकन गवर्नमेंट के पॉलिटिकल एम्स जो हैं, उनकी जो पॉलिसीज़ हैं मिडल ईस्ट के बारे में, साउथ एशिया के बारे में, अफ्रीका के बारे में, वो उसको उन पॉलिसीज़ का ताल्लुक है कि उनके एकेडमिक्स उस पर रिसर्च करते हैं और हुकूमत फिर ये देखती है कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन है। तो गवर्नमेंट की इंटेलिजेंस एजेंसीज Area Studies में इन्वॉल्व होती हैं।